हेलो दोस्तों, मैं आपका होस्ट और दोस्त प्रद्युम्न कुमार और आपका इस चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। आज की वीडियो में हम जानेंगे लिबरे ऑफिस का जो कैल्क है यानी सीट वाला, ठीक है, स्प्रेड सीट इसे कहते हैं, और इस सॉफ्टवेयर के बारे में जिसके ज़रिए आप काफ़ी सारी चीज़ों को कैलकुलेशन कर सकते हैं और आप अपने इसके डेली लाइफ में भी यूज कर सकते हैं और इसके अलावा आप अपने बिजनेस में इसका यूज कर सकते हैं और रिमाइंडर वगैरह भी इसमें काफ़ी कुछ बना सकते हैं। जैसा कि आप लोगों ने excel में देखा था, सेम चीज़ें इसमें भी हैं, बिल्कुल सेम चीज़ें, और आपने जो word में देखा था वही सेम चीज़ें आपको मिल रही थी, सारी की सारी चीज़ें आपको राइटर में, ठीक है। तो सेम चीज़ें आपको दोनों की दोनों चीज़ें मैं पढ़ाते चल रहा हूँ और आप इसे ज़रूर से ज़रूर वीडियो देखें और पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को मेरा सब्सक्राइब करें, ठीक है दोस्तों। तो चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे और आपको यहाँ पे मिलेगा सारी की सारी चीज़ें और आप देखेंगे इन सभी चीज़ों को, ठीक है दोस्तों। तो अब हम देखते हैं यहाँ पे सबसे पहले देखिए दोस्तों, ये आपको मैं इसको बता दूं कि ये सारा का सारा चीज़ जो है, इसे कहते हैं सारा का सारा जो आपको दिख रहा है ये होता है इसका लेआउट, ठीक है। और मैं लेआउट में आपको बता दूं कि लेआउट में सारा का सारा मैं आपको क्लियर करके बता दूं कि सबसे टॉप वाली जो रो होती है, इसमें मैं आपको दिखाना चाहता हूं, वो ये यहाँ से मैं मार्क कर रहा हूँ, यहाँ से ये टॉप वाली जो रो है इसे कहते हैं टाइटल बार। जस्ट इसके नीचे आपको मिलता है यहाँ पे, वो होता है यहाँ से यहाँ तक का जो होता है इसे कहते हैं menu बार। और इसके नीचे जो होता है ये सारा सारा का सारा चीज़ें इसे कहते हैं स्टैंडर्ड टूल बार। और जस्ट यहाँ से होता है ये सारा का सारा फार्मूला बार, ठीक है। ये होता है नेम बार, यहाँ पे इस लोकेशन का नाम देता है, ठीक है। और ये होता है हेडर, ठीक है, हेड बार इसे बोल सकते हैं। ये जो भी आप कॉलम लेंगे उसका हेड होता है, उसे बताता है, इसे हेडर भी कहते हैं, ठीक है। और ये होता है नंबरिंग, ठीक है, ये उस कॉलम का नंबर दर्शाता है, ठीक है। और जस्ट इसके नीचे अगर आप आते हैं तो यहाँ पे आपको मिलेगा नेविगेशन बार इतने में, जो कि आपका फुटर में होता है, सॉरी स्टेज, हाँ फुटर बार में आएगा। ये सारे को सारे को आप कहेंगे सभी को मिला के इसे कहते हैं फुट बार, ठीक है, या फुटर बार। और जस्ट इसमें आपको इतना जो मिलेगा, सिर्फ इतना मैं एक मार्क लगा देता हूँ, यहाँ से यहाँ से यहाँ से इतना जो होता है सिर्फ नेविगेशन बार होता है। ये आपका जो भी बटन होती है इसे कहते हैं न्यू स्लाइड, यानी ऐड स्लाइड के लिए होता है। और जस्ट इसके बाद आप जो भी स्लाइड यहाँ पे ओपन किए होंगे वो सारी स्लाइड्स दिखाएंगे। इसके नीचे आपको यहाँ पे जो मिल रहा है ये लास्ट वाली जो है इसे कहते हैं स्टेटस बार, ठीक है दोस्तों।
ये हो गया इसका लेआउट। और आप यहाँ पे देख रहे हैं कॉर्नर में, तो आपको यहाँ पे मिल रहा है ये, ये इसे कहते हैं स्क्रॉल बार, और जस्ट यहाँ पे मिलेगा साइड बार। ठीक है दोस्तों, तो ये सारा इसका आपको मैंने अभी अभी लेआउट बता दिया। इस सारी चीज़ों को आप ज़रूर से ज़रूर देख लें, और मैं इसको जस्ट वीडियो में पूरा का पूरा ऐसे बना के ऐसे ही दिखा दूंगा आपको, ताकि समझ में आए। और दोस्तों अब चलते हैं इसके सॉफ्टवेयर में। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हम आने के बाद अब देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, कैसे काम करना होता है। देखिए, कहीं भी अगर हमें कोई कैलकुलेशन करना होता है तो हमें रो और कॉलम कंप्यूटर में डिसाइड करना पड़ता है, यानी कि उस रो और कॉलम में हम किस चीज़ को डिसाइड कर रहे हैं या फिर क्या वैल्यू डिसाइड कर रहे हैं, उसको किस हिसाब से समझेंगे, उसे हम रो और कॉलम से ही डिसाइड करके समझेंगे। उसे ऐसे समझना होगा, जैसे ये ए का सारा कॉलम है, ये जहाँ तक आप देख रहे हैं वहाँ तक आपको ए का कॉलम मिलेगा। यही आप एक का कॉलम रो देखेंगे तो ये जहाँ तक ऐसे जा रहा है वो सारा का सारा आप एक का रो मानेंगे या पहला रो मानेंगे। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया ए का वन, यानी ए का वन हो गया, यानी ये वाला सेल सिलेक्ट हो गया। इसका मतलब ये है कि अगर हमें इसमें जो सेल सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट का, सेल का मतलब ये होता है किसी रो और किसी कॉलम जब एक दूसरे को काटते हैं किसी जगह पे, तो वहाँ पे जो जगह बनती है, घेरी हुई जगह बनती है, उसे क्या कहते हैं, सेल कहते हैं। यानी कि ये वाला रो ऐसे आया, ये वाला कॉलम ऐसे गया, और जहाँ पे एक दूसरे को काटे उस एरिया को हमने क्या यहाँ पे कहा है, सेल कहा है। यानी अगर आप समझे तो ये करेंट टाइम में एक सेल है, ऐसे ये सारे के सारे सेल हैं। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पे आपको इतने सारे सेल मिलेंगे, इन सभी सेल्स का ऐसे ही करके हम लोग कैलकुलेशन करते हैं कंप्यूटर में। ठीक है दोस्तों, तो इसमें कुछ बेसिक चीज़ें हैं उसे समझ लीजिए। जैसे नेक्स्ट सेल करना होगा, अगले सेल पे अगर जाना हो तो आप टैब करेंगे और उसके नीचे वाले सेल में आना है तो आप इंटर प्रेस करेंगे, इंटर आएंगे। ठीक है दोस्तों, टैब करेंगे, नेक्स्ट सेल पे जाएंगे, इंटर प्रेस करेंगे, नीचे आएंगे, और शिफ्ट टैब करेंगे तो आप वापस जाएंगे। पर इसमें देखिए नहीं काम कर रहा है, ये काम करता है excel में, इसमें बैक जा रहा है बस, देखिए बस बैक जा रहा है, बल्कि इसको वापस भी जाना चाहिए। इंटर प्रेस करते हैं, देखिए इंटर प्रेस करने पे भी ये ऊपर नहीं जा रहा है। ठीक है दोस्तों, तो इसे डायरेक्ट आप माउस कर्सर की से कंट्रोल करें, यानी एरो की से कंट्रोल करें, और ये आपको सारा का सारा प्रोवाइड करेगा, अप डाउन से करके ले जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अदरवाइज जब भी आपको लिखना होगा तो एफ ट्वेल्व प्रेस करें तो आपको ये डायरेक्ट लिखने के लिए दे देगा। ठीक है दोस्तों, तो आप इससे लिख सकते हैं और यहाँ पे सेल सिलेक्ट हो जाएगा, लिखेंगे एफ टू करेंगे, डायरेक्ट सेल सिलेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब हम क्या करते हैं, कैलकुलेशन करते हैं। जैसे यहाँ पे दो लिखते हैं, सॉरी दस लिखते हैं, यहाँ पे बीस लिखते हैं, ठीक है। और इन दोनों को अगर जोड़ना है तो हम क्या करेंगे, इक्वल का सिंबल देंगे। आप यहाँ पे ध्यान दें फार्मूला बार में, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि इक्वल का सिंबल लिखा हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लिखेंगे ए वन, ठीक है। ए वन जैसे ही लिखेंगे, अब देखिए ये वाला सेल सेलेक्ट हो जाएगा, A one plus A two, ठीक है। अब ये क्या होगा, कैलकुलेट हो जाएगा। तो दस और बीस मिला के कितने होते हैं, तीस। अब रीजन क्या है आपको ये नहीं समझ में आएगा कैसे ये हो गया। देखिए ए यहाँ पे हो गया, वन यहाँ पे हो गया। मैंने बताया था रो और कॉलम जहाँ पे एक दूसरे को डिवाइड करते हैं उस एरिया, जो भी वहाँ पे एरिया बनती है उसे क्या कहते हैं, सेल कहते हैं। और यही सेल का मैंने यहाँ पे रेफरेंस दिया हुआ है, यानी उसका पता दे रखा है। ए वन से लो ये वाला डेटा और ए टू से लो ये वाला डेटा, और दोनों को क्या करो, जोड़ दो। इसने जब जोड़ा तो उसे का आंसर हो गया क्या, तीस। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे अगर हम न्यू कोई ऐड करना चाहते हैं, जैसे तीस और ऐड करना चाहते हैं, तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इक्वल का सिंबल लगाएंगे और लिखेंगे ए फोर प्लस, ठीक है, ए थ्री, इंटर प्रेस करेंगे, जैसे ही तीस तीस साठ हो गया। इन दोनों को इसने क्या किया, जोड़ दिया हुआ। ठीक है दोस्तों, आप देखेंगे इन दोनों को इसने क्या किया है, जोड़ दिया हुआ है, और आपको यही यहाँ पे आंसर देखने को मिल रहा है। ठीक है दोस्तों, तो अब हम इसे ऐड कर लेंगे अपने जो कि नॉलेज के लिए, ताकि हम इसे फिर प्रीवियस में दोबारा हमें ये चीज़ें समझने में वक्त ना लगे, क्योंकि सारा का सारा सीट पे हमें ऐसे ही काम करना है, ताकि हम जो भी काम करेंगे तो इसमें काम करने के लिए हमें समझ में आ पाए। ठीक है दोस्तों, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए बैक स्लैश करते हैं तो हमें डिलीट करने के लिए ऑप्शन देगा क्या क्या डिलीट करना है। ठीक है, बेसिकली हमें यहाँ से यहाँ तक का डिलीट करना है, डिलीट कर दीजिए, डायरेक्ट डिलीट हो जाएगा। अब उसके बाद कर्सर यहाँ पे ले जाइए और डायरेक्ट यहाँ पे लेके आइए। देखिए अब बता रहा है आपको कि कौन कौन सा चीज़ें सिलेक्टेड हुई है। बी का दूसरा सिलेक्टेड है, बी का थ्री, ऐसे करके आपको बता रहा है ये क्या क्या सिलेक्टेड है। ठीक है दोस्तों, अब हम यहाँ पे ये समझेंगे कि ये जो कैलकुलेशन हो रहा है इस आधार पे तो हो गया, तो क्या हम यहाँ पे और भी सारी चीज़ें परफॉर्मेंस कर सकते हैं, और भी टाइप के परफॉर्म कर सकते हैं? जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पे आप लगभग सभी तरह के कैलकुलेशन कर सकते हैं। यहाँ पे आप जितने टाइप के कैलकुलेशन सोच रहे होंगे, आपके दिमाग में आ रहे हैं, वो सारे कैलकुलेशन यहाँ पे अवेलेबल हैं। कुछ फार्मूले की मदद से हैं, कुछ शायद आपको ही फार्मूले बनाने पड़ेंगे। ठीक है, इक्वल सिंबल देंगे, और सबसे पहले हम क्या करेंगे, पहले टेन दे देते हैं, ट्वेंटी दे देते हैं, थर्टी दे देते हैं, फोर्टी दे देते हैं, फिफ्टी दे देते हैं। अब देखिए ये क्या हम एक सीरीज बना रहे हैं, दस दस की सीरीज बना रहे हैं, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, सीरीज जब दस दस की बना रहे हैं, दस दस की गैपिंग की सीरीज बना रहे हैं, तो अब जैसे हम इंक्रीज करेंगे देखिए ये खुद ब खुद समझ जा रहा है, excel सॉरी कैल्क बहुत समझ आ रहा है, क्योंकि ये खुद ब खुद समझ जा रहा है कि हाँ मुझे दस दस का भी इसने यहाँ पे दे रखा है, तो हमें क्या करना है, दस दस ही ऐड करके देना है। अदरवाइज आप यहाँ पे देखेंगे वन लिखते हैं, यहाँ पे दो लिखते हैं, यहाँ पे तीन लिखते हैं, यहाँ पे चार लिखते हैं, वैसे तीन ही नंबर से ले लेगा। और यहाँ पे जस्ट आप इसे प्रेस करके और जब यहाँ से कॉर्नर पे, यहाँ कॉर्नर से ध्यान दें तो यहाँ पे प्लस का सिंबल बनेगा, ठीक है। इसे भी पॉइंटर कहते हैं। ये अगर प्लस का सिंबल बन जाएगा, आप देखेंगे नंबर जनरेट करके, तो आप देखिए यहाँ पे नंबर खुद ब खुद जनरेट करके दिखा रहा है, यहाँ पंद्रह नंबर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। अदरवाइज आप अगर चाहते हैं कि एक यहाँ पे लिख रहे हैं, दो लिख रहे हैं और यहाँ पे तीन हम नहीं लिख रहे हैं और एक दो एक दो ही फिल होते जाए, तो आप यहाँ से एक दो इंटर प्रेस करते रहेंगे और देखिए यहाँ पे दो तक ही करने के बाद ये नंबर समझ गया कि हमें यहाँ तक नंबर सेलेक्ट करके फिल करना। यहाँ पे आप अगर करेंगे एक और इसे आप क्या चाहते हैं कि हर किसी में फिल हो जाए, तो यहाँ से यहाँ तक सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल डी कर देंगे, इस सब में सेलेक्ट फिल कर देगा, यानी कंट्रोल डी यानी डुप्लीकेट। अदरवाइज आप माउस के तरीके से भी कर सकते थे, इसे कॉर्नर से यहाँ लेंगे और जस्ट यहाँ पे फिल करेंगे, देखिए फिल हो गया। यहाँ पे दो फिल होगा क्योंकि ये इंक्रीमेंट टाइप का ले रहा है। अगर आप इसको डायरेक्ट यहाँ से पकड़ेंगे ऐसे लेके आएंगे तो देखिए ये नंबर भी जनरेट होते जा रहा है और साइड वाला भी नंबर जनरेट होते जा रहा है, ठीक है दोस्तों। तो ये ऐसे भी करके इंक्रीज कर सकता है। यहाँ से खींचेंगे यहाँ पे तीन हो जाएगा, पर अगर इसे पकड़ेंगे यहाँ से खींचेंगे तो देखिए चार पाँच, क्योंकि वो प्रीवियस वाली सीरीज इसने क्या की है, स्टार्ट की हुई है। अदरवाइज आप यहाँ से पकड़ेंगे और यहाँ से यहाँ तक का सारा का सारा डिलीट अगर कर देते हैं, मिटा दीजिए, ठीक है। अब ये आप क्या करते हैं, यहाँ पे यहाँ पे आप सिर्फ दो या चार लिखते हैं, यहाँ आप कर्जर रखते हैं और कर्जर रखने के बाद ऐसे डायरेक्ट लेंगे तो ही तो फिल कर दे रहा है, पर इसे फिल नहीं करना चाहिए, ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये अभी वही सीरीज समझ रहा है, इसे नहीं सीरीज वही करना है। हम क्या करते हैं, सीरीज हटाते हैं, यहाँ से सीरीज चेंज करना पड़ेगा, चार करते हैं और यहाँ से हम पकड़ के इसको देखते हैं ड्रॉप करके, फिर भी नंबर वही ले रहा है। इसमें ये वाला तरीका सही नहीं है, बल्कि इसमें अगर हम देखें ए यहाँ पे लिख देते हैं और यहाँ पे बी सी और डी, देखें ये वाला तरीका क्या करता है, इसमें कुछ एडवांस दे रखे हैं इस टाइप का दूसरा, ठीक है। ए बी सी डी देखिए वैसे ही फिल कर रहा है, उसी सीरीज में फिल कर रहा है। तो देखिए ये स्ट्रिंग है पर वो नंबर के लिए हमेशा इंक्रीमेंट जैसा ही कर रहा है। और अब देखेंगे ए बी सी डी को यहाँ फिल किया, फिर ए बी सी डी को यहाँ तक फिल किया, ए बी सी डी को यहाँ तक फिल करके ऐसे ला दिया। इसके बाद अगर आप देखते हैं सिर्फ ए लिखते हैं तो यहाँ से क्या करते हैं, अगर फिल करते हैं कहीं आप ड्रैग ड्रॉप करेंगे, इसे ड्रैग ड्रॉप कहा जाता है। अगर ड्रैग ड्रॉप करते हैं तो आप देखेंगे कि ए ही सब में फिल हुआ होगा, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक तरीके जो थे जो इनमें पैटर्न हैं, जो पैटर्न को फॉलो करता है ये, तो इसे आप ज़रूर से एक बार ट्राई कर लें ताकि आपको बार-बार ये सारी चीज़ें समझने में भी इशू ना हो, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ये सारी चीज़ें करके तैयार रखें और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और करते हैं कुछ धमाल सा, ठीक है दोस्तों। तो तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना ना भूलें। ओके दोस्तों, बाय बाय।